Hello friends, I Mukesh Goyal. I hope कि आप सारे बहुत अच्छे हैं। और फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे People Development और Environment के mcqs के बारे में। ठीक है, चित्त को रिलैक्स करके मन की शांति से इनका सॉल्यूशन देखना है कि किस किस तरह से सॉल्यूशन है, शांति से सॉल्यूशंस को देखना है। ठीक है फ्रेंड्स, और हर एक क्वेश्चन से कंसेप्ट्स को समझने की कोशिश करनी है, तभी ज़्यादा बेहतर आप सही से क्वेश्चंस कर पाओगे। आपको क्वेश्चन करने से पहले मैं एक इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ, और वो इन्फॉर्मेशन ये है कि Unacademy पे अपना प्लस कोर्स चल रहा है जिसमें हम कंप्लीट टेन की टेन यूनिट्स करवाते हैं। ठीक है ना फ्रेंड्स, कंप्लीट टेन की टेन यूनिट्स, इसमें mcqs प्रैक्टिस वगैरह भी करते हैं। और Unacademy पे अपना एक referral code है, that is S W M G two five seven. ये Unacademy पे अपना referral code है S W M G two five seven. अगर आप ये यूज़ करते हो तो Unacademy पे आपको इस पर डिस्काउंट मिल जाता है और मैं भी मिल जाता हूँ। ठीक है, तो ये अपना referral code है। और Unacademy पे ही स्पेशल फ्री क्लासेज होती है, ये भी आप ध्यान रखें, ये विदाउट एनी कॉस्ट होती है। और मोस्टली जो मेरी क्लास होती है Unacademy पे स्पेशल जो फ्री क्लास होती है वो सैटरडे को होती है। हर सैटरडे को टाइमिंग होता है नौ nine forty five A M, ठीक है, मॉर्निंग में पौने दस बजे होती है। और इसका जो लिंक है वो मैं शेयर कर देता हूँ, अपना जो Telegram Link है उस पर जब भी मेरी जिस टॉपिक पे क्लास होती है तो उस लिंक के थ्रू आप ज्वाइन कर सकते हैं। और अपना टेलीग्राम का जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। चलो फ्रेंड्स, तो हम बात करते हैं क्वेश्चंस की। और ये अपना पहला क्वेश्चन ये है फ्रेंड्स, अपना फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? Montreal Protocol was sign in order to address which of the following environmental issues. Montreal Protocol में निम्नलिखित में से किन पर्यावरण संबंधी मुद्दों के समाधान के लिए हस्ताक्षर किए गए थे? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जैसे ही शब्द समझ में आया तो आपको ओजोन लेयर की बात तो समझ में आनी चाहिए कि ये ओजोन से संबंधित है, ओजोन लेयर को बचाने के लिए आया था। अब ये दोनों तो आप काट दोगे, ग्लोबल वार्मिंग भी काट दोगे, एसिड रेन भी काट दोगे, ठीक है ना, यानी कि अम्लीय वर्षा और ग्लोबल वार्मिंग दोनों काट दोगे। ठीक है, ये हिंदी और ऑप्शन में इसमें तीन दे रखा है, कोई बात नहीं, कंफ्यूज मत होना। और अगर मैं बात करूं कौन सी ओजोन के बारे में बात की थी, तो कौन से ओजोन को बचाने की बात की? ओजोन दो जगह है, ट्रोपोस्फेयर में भी ओजोन है आपको पता है, और स्ट्रेटोस्फेयर में भी ओजोन है, यानी कि क्षोभ मंडल में भी ओजोन है, ठीक है ना, और समताप मंडल में भी है। लगभग टेन परसेंट के लगभग ओजोन है ट्रोपोस्फेयर में। कहाँ पे? ट्रोपोस्फेयर में, क्षोभ मंडल में, ठीक है। जो ओजोन हमारे लिए बहुत ही खतरनाक है, ये तो एज ए सेकेंडरी पोल्यूटेंट काम करती है, द्वितीयक प्रदूषक, तो ये तो जितना कम होए उतनी अच्छी बात है हमारे लिए। बैड ओजोन है ये तो ट्रोपोस्फेयर वाली। गुड ओजोन कौन सी है? ये वो ओजोन जो स्ट्रेटोस्फेयर में है, उसको कम नहीं होने देना। स्ट्रेटोस्फेयर ओजोन वाली ओजोन जो है वो हमारे लिए बहुत अच्छी ओजोन है, लगभग नाइन्टी परसेंट वहाँ पे पाई जाती है।
तो ये ओजोन हमारे लिए बहुत अच्छी है, तो इसकी कमी ना हो, क्योंकि ओजोन होल वगैरह हो जाएगा तो यूवी रेज है वो हमारी पृथ्वी पे आएगी, है ना, और इससे स्किन कैंसर जैसी बीमारियां हो सकती है। तो किसके लिए आया था ये? जो स्ट्रेटोस्फेयर में ओजोन है उसको बचाने के लिए आया है, तो ये याद रखना, ठीक है ना। स्ट्रेटोस्फेयर में ओजोन का जो अक्षय है उसको बचाने के लिए, तो ये कंफ्यूज मत हो जाना। ट्रोपोस्फेयर वाली तो जितनी कम हो उतनी अच्छी बात है, क्या करना है उसका, क्योंकि वो तो एज ए सेकेंडरी पोल्यूटेंट है और ग्लोबल वार्मिंग करती है, वो तो वैश्विक तापन करती है, तो जितनी कम हो अच्छी बात है। तो इसका आंसर सेकंड यानी कि depletion of ozone layer in stratosphere. अगर यहाँ देखते हो तो हिंदी में ये थोड़ा सा ये ऑप्शन है, थर्ड वाला मिसप्रिंट है ना ऑप्शंस में, चलो ठीक है। आगे बात करते हैं oligotrophic lakes are characterised by. Oligotrophic झीलें हैं उनकी क्या विशेषता होती है? जो ओलिगोट्रोफिक लेक्स होती हैं, एक होती है यूट्रोफिकेशन, आपने देखा होगा एक टर्म होती है यूट्रोफिकेशन। यूट्रोफिकेशन यूट्रोफिकेशन में क्या होता है? यूट्रोफिकेशन के अंदर जो न्यूट्रिएंट होते हैं, जो पोषक तत्व होते हैं, उनका उच्च स्तर हो जाता है किसी भी वाटर बॉडी में, है ना, और वहां पे बहुत ज्यादा ऑर्गेनिक सब्सटेंस आ जाते हैं, वहां पे पौधे वगैरह उग जाते हैं। तो इसका उल्टा टर्म है यूट्रोफिकेशन। इसमें तो न्यूट्रिशन की मात्रा उच्च होती है यूट्रोफिकेशन, है ना, यूट्रोफिकेशन में। और ओलिगोट्रोफिकेशन में क्या होता है? न्यूट्रिशन की मात्रा कम होती है, जिससे पानी साफ होता रहता है, बिल्कुल साफ दिखता है। तो इसमें क्या आंसर जाएगा? लो लेवल ऑफ न्यूट्रिएंट्स, पोषक तत्वों का निम्न स्तर, क्योंकि पोषक तत्व जितना निम्न होंगे उसमें उतना ही कम जो प्लांट्स वगैरह ग्रो करेंगे, तो पानी साफ रहेगा। लेकिन इसका जस्ट उल्टा यूट्रोफिकेशन अगर पूछ ले आपसे तो हाई लेवल हो जाएगा, हाई लेवल ऑफ न्यूट्रिशन यानी कि उच्च स्तर हो जाएगा। लेकिन यहाँ क्या है? निम्न स्तर। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। Next question, which among the following natural hazard has relatively slow onset? निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक संकट है जो अपेक्षाकृत मंद आरंभिक रखता है? तो बताओ धीरे धीरे कौन सा आता है स्लो इसमें? Volcanic eruption, wild fire, drought और लैंड फायर। सीधा सा दिख रहा है सूखा, सूखा धीरे धीरे धीरे, फिर सूखा एकदम से धीरे धीरे ही शुरू होता है और सूखा ड्रोट होना शुरू हो जाता है, सूखा पड़ना, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, ये तो बिल्कुल सिंपल बात थी। आगे है which of the following is a renewable natural resources. कौन से नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन है? नवीकरणीय क्या होता है? रिन्यूएबल कौन होता है? जो अपने लाइफ स्पैन में दोबारा बन जाए और नियर फ्यूचर में खत्म होने वाला ना हो, तो वो क्या होता है? रिन्यूएबल होता है, नवीकरणीय होता है, ठीक है ना। तो बायोलॉजिकल जो डाइवर्सिटी है, जीवों की जो विविधता है, ये जीव तो है बनते बिगड़ते रहते हैं अपने लाइफ स्पैन में, तो ये रिन्यूएबल हो गया, नवीकरणीय हो गया। जबकि ये बाकी के सारे के सारे नॉन रिन्यूएबल हैं, जैसे टिन है जो मेटल वगैरह हो गया, सोल्ट है और नेचुरल गैस है। या अब आपको लग रहा होगा सोल्ट तो बनता रहता है, नहीं, अगर नेचुरल प्रोसेस देखें तो इसमें सैकड़ों वर्ष लगते हैं बनने में नेचुरल प्रोसेस से, ठीक है। और ये फोसिल फ्यूल, जीवाश्म ईंधन जितने भी है, कोल, नेचुरल गैस, पेट्रोलियम, ये भी आपको पता है सैकड़ों वर्ष लगते हैं और खत्म होने की कगार पे है। तो ये सारे के सारे नॉन रिन्यूएबल है, टिन वगैरह। तो इसमें रिन्यूएबल कौन सा है? सिर्फ फर्स्ट है, जैव विविधता, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, ठीक है फ्रेंड्स। चलो बहुत बढ़िया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following contaminants in water can cause adverse human uh, effects such as mental disturbance and impairment of speech, hearing and vision. जल में निम्नलिखित में से किस संदूषक से मानसिक अशांति और वाणी, श्रवण एवं दृष्टि की बाधाओं जैसे प्रतिकूल प्रभाव मानव स्वास्थ्य पर हो सकते हैं? आपको पता है ये मेथाइल मीनामाटा डिजीज हम पढ़ी थी, उसमें ये चीज़ें हो सकती है। तो ये मिथाइल मरकरी अगर आ गया पानी में तो इसकी वजह से इस तरह की बीमारी हो सकती है, ठीक है। और ये जो तीन नाम और दिख रहे हैं, आर्सेनिक, लेड और निकल और क्रोमियम, इनकी वजह से भी होती है। जैसे आर्सेनिक की वजह से जो बीमारी होती है वो ब्लैक फुट होती है आर्सेनिक की वजह से। तो अगर आर्सेनिक की वजह से पूछे आपसे तो ब्लैक फुट डिजीज होती है, जैसे इस तरह की बीमारी हो सकती है कार्बनिक आर्सेनिक की वजह से, ठीक है फ्रेंड्स, ये आर्सेनिक की वजह से है। और अगर बात करें लेड की वजह से, जो लेड दिया हुआ था ना एक ऑप्शन में आपने देखा लेड सीसा, देखो आपको क्वेश्चन दिखाता हूँ, इसका आंसर तो आपने देख लिया होगा ना, इसका आंसर तो ये हुई है, इस क्वेश्चन का तो आंसर ये है, लेकिन मैं और बता रहा हूँ कि और ऑप्शन है। जैसे आर्सेनिक की वजह से ब्लैक फुट हो सकता है, लेड की वजह से तो बच्चों के अंदर नर्वस सिस्टम है उसमें प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है ना। ये आया था, बच्चों के अंदर गंभीर शीशा विषाक्त बच्चे रहते हैं, उन्हें मानसिक मंदता हो सकती है, उनके व्यवहार में प्रॉब्लम हो सकती है, ये न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम हो सकती है। और एक जो बच गया आपका क्रोमियम, जो क्रोमियम है, निकल है, उसकी वजह से लंग कैंसर जैसी बीमारी हो सकती है और रेस्पिरेशन संबंधी बीमारी हो सकती है। तो ये ऑप्शंस भी आपको साथ साथ करने हैं, जब तक चार ऑप्शन क्लियर नहीं होते हैं तब तक दिक्कत होती है फ्रेंड्स, ऑप्शंस भी आपके क्लियर होने चाहिए, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। उसके बाद में आइडेंटिफाई करें करेक्ट सीक्वेंस को, ठीक है ना। Biomass fuel in terms of their energy content per unit mass, biogas ईंधनों के उनके प्रति इकाई परिमाण में ऊर्जा के अंश के संबंध में सही क्रम को पहचाने। इसका मतलब अगर समान मात्रा में इन सब की मात्रा को समान समान लिया जाए तो आपसे ये पूछा है कि किस में ऊर्जा ज़्यादा है, यानी कि समान मात्रा ले ली, इतना ही कोकोनट सेल ले लिया, इतना ही सूखा गोबर ले लिया और इतना ही बिना छटनी किया हुआ घरेलू का ले लिया, इसमें सबसे ज़्यादा एनर्जी किस में मिलेगी, एक एक यूनिट मास ले ली, बराबर बराबर ले लिया सबको, तो इसमें सबसे ज़्यादा ये याद रखना है सीक्वेंस, सबसे ज़्यादा इसमें कोकोनट सेल में मिलेगी, ठीक है ना, नारियल खोल में, उसके बाद जो सूखा गोबर है उसमें, और सबसे कम मिलेगी इसमें अनसॉर्टेड डोमेस्टिक रिफ्यूज, छटनी न किया हुआ जो घरेलू कचरा होता है उसमें सबसे कम मिलेगी। ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है फ्रेंड्स। और नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है कि जो पोल्यूटेड रिवर होती है, ठीक है ना, उसके अंदर अगर बहुत ज़्यादा बीओडी हो, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड हो, तो उसमें स्मेल आएगी, बिल्कुल आएगी, क्योंकि जितना ज़्यादा पता है आपको बीओडी होगा उतना ही ज़्यादा वो पानी ज़्यादा पोल्यूटेड है, ज़्यादा प्रदूषित है, उसमें कार्बनिक पदार्थ ज़्यादा है, सीधी सी बात है, ये हम कंसेप्ट को देखते हैं बीओडी, सीओडी और डीओ के बारे में, तो उतनी ज़्यादा गंध आएगी, तो बिल्कुल सही बात है। Anaerobic bacteria produce sulphur dioxide and oxides of nitrogen.
ये कहते हैं कि जो अवायवीय होते हैं अनएरोबिक बैक्टीरिया, जहाँ पे ऑक्सीजन ना हो और ऑक्सीजन की बिना सर्वाइव करने वाले बैक्टीरिया की बात कह रहा है, तो अनएरोबिक बैक्टीरिया सल्फर डाइऑक्साइड और ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन कैसे उत्पन्न कर सकते हैं बताओ भाई? ऑक्साइड वहां से कैसे आएगा जब वो ऑक्सीजन ले ही नहीं रहा? तो ये तो बिल्कुल गलत है। तो ए ठीक है और आर गलत है, तो राइट आंसर इसका थर्ड आ गया। बिल्कुल समझ में आ गई होगी बात? आ गई सर जी, बिल्कुल आ गई। और इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है identify the correct group of disease caused by polluted water, प्रदूषित जल के कारण होने वाले मानव रोगों के सही समूह को पहचाने। तो प्रदूषित जल पीने से टीबी नहीं होता है, टीबी नहीं होता है, टीबी नहीं होता है, तो कौन सा ऑप्शन बच गया? ये प्रदूषित जल पीने से होता है, कोलेरा, हैजा, है ना, ये सारा अतिशापी अतिसार, टाइफाइड और पोलियो। पोलियो देखना, पोलियो भी पोल्यूटेड वाटर से होता है, ध्यान रखना प्लीज। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया? वन आ गया। कई बार कंफ्यूजन हो जाता है, उस कंफ्यूजन को संभाल के रखिए, चित्त को शांत रखते हुए क्वेश्चंस को करिए, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी फ्रेंड्स। हर क्वेश्चन को बड़े सहजता के साथ करने की कोशिश कीजिए। और आगे अपनी एक बात जो हमेशा आपको ध्यान रखनी है फ्रेंड्स, हमेशा अपने चित्त को शांत रखें, हमेशा आप खुश रहें और इसी तरह क्वेश्चंस को अच्छे से देखें और सॉल्यूशन करते रहें, ठीक है। अगर टेंशन लोगे तो बड़ी दिक्कत आ सकती है, तो चित्त को शांत रख के अगर काम करोगे तो बहुत बेहतर ढंग से काम होगा। तो ऑल द वेरी बेस्ट, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, thanks a lot friends, बहुत बहुत धन्यवाद सभी को।